दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Rec लिमिटेड और Tata Steel के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे Bonus split और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है राजेश्वरी कैंस लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है अभी तक आज के ट्रेडिंग सेशन में तो ट्रेड नहीं हुआ है, इसलिए चार्ट अवेलेबल नहीं है। बाकी सिक्स फोर्टी रुपीस का क्लोजिंग प्राइस था। इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो राजेश्वरी कैंस ने जो है stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब काफी सिंपल है। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे दस गुना हो जाएंगे। अब ये अनाउंसमेंट एकदम लेटेस्ट है, इसी चलते इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जरा अपकमिंग में है। आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बाद में जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है टीसीआई एक्सप्रेस लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है पॉइंट टू फाइव परसेंट के एक छोटे से माइनर करेक्शन के साथ नाइन हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव rupees पे ट्रेड हो रहा था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो टीसीआई एक्सप्रेस ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थ्री रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे तीन रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एक्चुअल में डिविडेंड वैल्यू हमें कम देखने को मिलता है और बिलो एवरेज भी है। बाकी इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है एट्थ ऑफ नवंबर यानी कि आठ नवंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है डीसीएम श्रीराम लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है हमें सात परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखाता देखने को मिला। वन थाउजेंड वन हंड्रेड and twenty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा था। डीसीएम श्रीराम के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की अगर हम बात करें तो इस कंपनी ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे दो रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डिविडेंड वैल्यू ये भी बिलो एवरेज है। बाकी इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है इलेवेंथ ऑफ नवंबर यानी कि ग्यारह नवंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है डाबर इंडिया लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का शेयर ऑलमोस्ट फ्लैट ट्रेड हो रहा था, फाइव हंड्रेड एंड फोर्टी सिक्स rupees पे ट्रेड हो रहा था। डाबर इंडिया के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इससे पहले एक बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर कर लेता हूं। अगर आप लोग चाहें तो मेरा हंड्रेड परसेंट फ्री वाला टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे कैश के ऊपर मैं स्टॉक्स पे बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करता हूँ, शॉर्ट टर्म के लिए स्कैल्पिंग सेटअप और वहीं मिड टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटअप प्रोवाइड करता हूँ। देखिए आप सभी के काफी ज्यादा काम आएगा, इसकी गारंटी मैं खुद लेने को तैयार हूं, तो एक बार चेकआउट जरूर से करिएगा, डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा।
डाबर इंडिया के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने जो है डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2.75 रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे दो रुपये पचहत्तर पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एक्चुअल में डिविडेंड वैल्यू हमें ठीक ठाक ही देखने को मिलता है, ना ही ज़्यादा अच्छा है ना ही बेकार है। बाकी इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है एट्थ ऑफ नवंबर यानी कि 8 नवंबर की रखी गई है। और वहीं जो डिविडेंड की पेमेंट डेट है वो रखी गई है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की, यानी कि 22 नवंबर या उससे पहले पहले आपके बैंक अकाउंट के अंदर में आपका डिविडेंड वैल्यू क्रेडिट कर दिया जाएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है राघव प्रोडक्टिविटी एनहांसर्स लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है हमें डेढ़ परसेंट से ज़्यादा की तेजी दिखाता देखने को मिला। One thousand three hundred and nine rupees पे ट्रेड हो रहा था। राघव प्रोडक्टिविटी एनहांसर्स के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने जो है Bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब काफ़ी सिंपल है। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा, आपका एक शेयर दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। या सिंपली आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। इस Bonus को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है फिफ्टींथ ऑफ नवंबर यानी कि 15 नवंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है R E C limited. Rec limited का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में लगभग हमें डेढ़ परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला। Five hundred and twenty five rupees पे ट्रेड हो रहा था। आर ई सी लिमिटेड की तरफ से काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट सामने आई है। बेसिकली यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज करके काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है। I am pretty sure आप सभी ने आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का नाम डेफिनेटली सुना होगा। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने जो है आरईसी लिमिटेड के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस यहाँ पे सेट कराए सिक्स हंड्रेड एंड सिक्स रुपीस का कराए। इन्होंने रिकमेंड तो करा था फाइव फोर्टी सेवन रुपीस पे बाई करने के लिए, लेकिन अगर आप देखेंगे तो करंटली फाइव ट्वेंटी फाइव रुपीस पे कंपनी का शेयर ट्रेड हो रहा है, थोड़ा बहुत बाय प्राइस से नीचे ही चल रहा है। यहां से आप बाय कर लेते हैं, डेफिनेटली एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है और छह सौ छह रुपये तक का टारगेट आपका बन जाएगा। अगर आरईसी लिमिटेड की एज अ कंपनी बात करें, देखिए फंडामेंटली फाइनेंशियली कंपनी काफ़ी स्ट्रांग है। ऊपर से एक पीएसयू यूनिट होने के चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट है वो भी कंपनी के ऊपर भरपूर तरीके से मौजूद है। ऑल ओवर कंपनी की वैल्यूएशन भी हमें ठीक ठाक देखने को मिलती है। करंट मार्केट प्राइस पे अगर आप बाय करते हैं, बेशक शॉर्ट टर्म में अच्छे रिटर्न्स ना मिले, लेकिन I am very sure mid term से लेकर लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स काफ़ी इजीली मिल जाएंगे। और डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कह लीजिए कंपनी पावर सेक्टर से बिलोंग करती है। ये एक ऐसा सेक्टर है जो कि अभी तो ग्रो कर ही रहा है, आने वाले टाइम में और ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करता नजर आएगा। तो ज़रूर से आरईसी लिमिटेड के शेयर पर आपकी नज़र बना के रखिए। रही बात ये छह सौ छह रुपये के टारगेट की, ये टारगेट आपका मिड टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म का ही बनेगा। वैसे तो काफ़ी हाई चांसेस है मिड टर्म में ही अचीव हो जाए, लेकिन आपको पेशेंटली कंपनी के शेयर को होल्ड करना पड़ेगा।
अब ज़रूर से कंपनी के शेयर पर आपकी नज़र बना के रखिएगा एंड हाँ, Rec Limited के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ज़रूर ऐड करिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। तो कंपनी का नाम है Tata Steel Limited. Tata Steel का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में 0.11% के एक छोटे से माइनर करेक्शन के साथ वन फोर्टी एट रुपीस पे ट्रेड हो रहा था। Tata Steel की तरफ से एक काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली इंडिया के कुछ काफ़ी बड़े ब्रोकरेज हाउसेज ने यहाँ पे 17 अलग-अलग तरीके की रिपोर्ट्स को पब्लिश करा है और 7 एनालिस्ट ने यहाँ पे इन रिपोर्ट्स को पब्लिश करा है। इन रिपोर्ट्स में यहाँ पे Tata Steel के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाई गई है, हर जगह से बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी गई है और डिफरेंट डिफरेंट अलग-अलग टारगेट्स दिए गए हैं। अब इतनी सारी रिपोर्ट्स को तो हम डिफरेंट टारगेट्स के साथ में नहीं देख सकते, हमें किसी एक को ही कंसिडर करना है। तो जो 17 रिपोर्ट्स के अंदर में अलग-अलग टारगेट प्राइसेस दिए हैं, इन सभी का जो मीडियन यानी कि एक एवरेज टारगेट प्राइस निकल करके आ रहा है वो है वन हंड्रेड एंड सेवेंटी थ्री rupees का। लगभग वन फोर्टी एट रुपीस से लेके वन सेवेंटी थ्री रुपीस तक की एक जो रैली है, ये इंडिया के टॉप 7 एनालिस्ट इनकी 17 रिपोर्ट्स के अंदर में एक्सप्लेन कर रहे हैं कि इतनी रैली हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं Tata Steel के शेयर के ऊपर में। अब Tata Steel की एज ए कंपनी अगर हम बात करें, देखिए fundamentally financially no doubt Tata Steel काफ़ी अच्छी है, इंडिया की one of the largest company है। उसके अलावा टाटा ग्रुप से बिलोंग करती है कंपनी, तो इन्वेस्टर्स के पास कोई ट्रस्ट इशू भी नहीं है, सबको ट्रस्ट है कंपनी के ऊपर। जस्ट एक प्रॉब्लम है कंपनी की, वो है कंपनी का जो रेवेन्यू है लास्ट 3 कंसेक्यूटिव ईयर्स से हमें बढ़ता देखने को नहीं मिला है, एक सैचुरेशन पॉइंट पे आकर के अटक चुका है, यहाँ से रेवेन्यू बढ़ ही नहीं रहा। अगर आने वाले कुछ महीनों के अंदर कंपनी अपना रेवेन्यू बढ़ा लेती है तो डेफिनेटली Tata Steel के शेयर पे हमें मोमेंटम भी काफ़ी ज़्यादा शानदार देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी को उसकी एक्चुअल वैल्यूएशन सिर्फ और सिर्फ इसी चलते नहीं मिल पा रही है कि कंपनी के रेवेन्यूज के अंदर हमें कोई इंक्रीमेंट यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। एक बारी कंपनी के रेवेन्यूज थोड़ा बहुत भी इंक्रीज करते हैं तो I am very sure Tata Steel का शेयर भी आपको स्पाइक करता देखने को मिलेगा। ऑल ओवर ना ही कंपनी ना ही शेयर में कोई प्रॉब्लम है, जरूर से अगर आप लोग चाहें Tata Steel के शेयर पे आपकी नजर बना के रख सकते हैं। रही बात वन सेवेंटी थ्री रुपीस के टारगेट की, ये टारगेट आपका मिड टर्म का रहेगा। आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर में डेफिनेटली वन सेवेंटी थ्री रुपीस तक Tata Steel का शेयर आपको आता देखने को मिल जाएगा। अब जरूर से कंपनी के शेयर को आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिएगा। बाकी Tata Steel हो गया, Rec Limited हो गया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने यहाँ पे Bonus split और डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.